Hi Friends, इसे बनाने के लिए मैंने पाँच नंबर का क्रोशिया लिया है और टू प्लाई की ऊन ली है मैंने। तो सबसे पहले हमें ऐसे एक फंदा बनाना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः चैन बनाएंगे। अब इसे हम यहाँ पे ऐसे ज्वाइन कर देंगे। अब इसमें हमें फंदा बनाना है। देखिए इस तरह से हमें तीनों फंदों को एक साथ उतार देना है। एक, अब ये तीनों फंदा हम एक साथ उतार देंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। बारह फंदा बना के एक, दो, तीन, तीन चैन बनाएंगे। अब उसके बाद देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः चैन बनाएंगे। और जो ये तीसरा चैन हमने पकड़ा है इसी में हमें इसे ऐसे गोल कर लेना है। देखिए ऐसे ज्वाइन कर देंगे। अब इसे हमें ऐसे घुमा लेना है। धागे को ऐसे देखिए हम नीचे से लेके आएंगे, ऐसे घुमाएंगे। अब ये फंदा हम ऐसे बुन लेंगे। देखिए इस तरह से ये हो गया है। अब जिस तरह से हमने यहाँ पे बारह फंदा बनाया है हमें इसमें बनाना है। पहले हम ऐसे फंदे को बड़ा करेंगे। अब इसमें हम देखिए तीनों फंदा ऐसे एक साथ, एक, फिर तीनों फंदा एक साथ, दो, तीन, चार। देखिए जिस तरह से हमने यहाँ से यहाँ तक बारह फंदा बनाया है उसी तरह से हमें यहाँ से यहाँ तक बनाना है।
देखिए बारह फंदा हो गया है। अब यहाँ पे उसी तरह से बनाएंगे, एक दो तीन चैन। अब यहाँ पे इसे हम पकड़ लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः चैन। अब इस तीसरे चैन में हम इसे ऐसे गोल कर लेंगे। अब धागे को हम ऐसे नीचे के साइड से करके इस साइड में लाएंगे और यहाँ पे ऐसे बुन लेंगे। और फिर से हम इसमें फंदा बनाएंगे। देखिए ऐसे ये बनेगा। तो जितनी बड़ी पट्टी आपको बनानी है आप इसी को रिपीट करते हुए जाइए। जिस तरह से हमने यहाँ पे बनाया है उसी तरह से अब हमें इसमें बनाना है बारह फंदा। देखिए मैंने इसे इतना बड़ा बना लिया है। आपको जितनी बड़ी पट्टी बनानी है आप इसी तरह से बना लीजिएगा। उसके बाद देखिए जब पूरी पट्टी की लंबाई हो जाए तो हमें यहाँ पे इस तरह से बनाना है। मैं यहाँ पे मैं यहाँ पे आपको बना के बता देती हूँ। देखिए यहाँ पे हमने बारह फंदा बनाया है तो इसी में हम बारह फंदा और बनाएंगे। उसी तरह से हमें बनाना है। ये तीनों धागा ऐसे एक साथ में उतारेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। देखिए यहाँ पे ये बारह फंदा हो गया। अब इसे हमें यहाँ पे ज्वाइन कर देना है, यहाँ पे इस फंदे में ऐसे एक चैन बनाएंगे। अब एक चैन बना के देखिए ये वाला जो फंदा हमने बनाया था इसके हमें यहाँ पे ऐसे फंदा बना लेना है। देखिए इस तरह से ऐसे ये बन गया है। अब इसमें भी हम बारह फंदा बनाएंगे। देखिए ऐसे बनाएंगे, तीनों एक साथ उतारेंगे।
देखिए इस साइड में भी बारह फंदा हो गया, ऐसे ये बन रहा है। अब इससे भी हम यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे, जैसे हमने यहाँ पे इसे किया था। एक चैन बना के अब इस फंदे के यहाँ पे ऐसे एक फंदा बना देंगे। अब इसमें हम फंदा बनाएंगे। देखिए जिस तरह से हमने ये दोनों बनाया है, हमें यहाँ से यहाँ तक बना लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, बनने के बाद ये इस तरह से दिखेगा। अब इसमें हमें वाइट कलर का धागा लगाना है। देखिए इसे हमें यहाँ पे ज्वाइन करना है। यहाँ पे हम ऐसे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो तीन चैन। अब देखिए यहाँ पे हम ऐसे हुक डालेंगे ऐसे, एक दो चैन, एक फंदा छोड़ के इस दूसरे फंदे में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो तीन चैन। अब यहाँ पे इस साइड से देखिए ऐसे बनाएंगे। एक दो चैन, एक फंदा छोड़ के दूसरे फंदे में सिंगल क्रोशिया, एक दो तीन चैन, फिर से हम यहाँ पे फंदा स्लिप करेंगे। एक दो चैन, एक फंदा छोड़ के।
अब यहाँ पे देखिए हम यहाँ पे आ गए हैं। तो यहाँ पे हमें देखिए ये एक फंदा छोड़ेंगे और यहाँ पे इसमें हम फंदा बनाएंगे। देखिए बीच में ऐसे। यहाँ पे हमें इस तरह से नहीं बनाना है, दो चैन करके देखिए ये ऐसे है, ये एक फंदा छोड़ के हमें इसमें ऐसे सिंगल क्रोशिया बनाना है। एक दो तीन चैन, फंदा स्लिप, एक दो चैन, देखिए इस तरह से ये बन रहा है। तो जिस तरह से हमने यहाँ पे बनाया है इसी तरह से हमें यहाँ पे बनाना है। हम ये पूरा राउंड इसी तरह से कंप्लीट करेंगे। देखिए सब तरफ की किनारी हमने बना लिया है। अब यहाँ पे हम लास्ट में आ गए हैं, तो लास्ट में इसे हम यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे। तो जितनी बड़ी पट्टी आपको बनानी है आप इसी तरह से बना लीजिएगा। पट्टी बनाने के बाद हमें इसमें मोती लगाना है, तो मैं ये वाली मोती इसमें लगाऊंगी। देखिए यहाँ पे लगाएंगे, बीच बीच में सुई धागे से हमें लगाना है। आप इसे पीछे गांठी भी लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पे ऐसे निकाल लेंगे, फिर नीचे करके यहाँ पे निकालेंगे। देखिए इस तरह से हमें मोती लगाना है। देखिए पूरी पट्टी में हम इस तरह से मोती लगा देंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और mere channel ko subscribe कीजिए। Thank you.